हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हो गई है मॉर्निंग और बस मैं उठ चुकी हूँ और आज डे है मंडे, तारीख है आज दो अक्टूबर, तो आज है गांधी जयंती। तो बच्चों की, हस्बैंड की, सबकी है आज छुट्टी। तो बस यहाँ पे देखिए मैं उठ गई हूँ और बच्चे लोग, हस्बैंड लोग, सभी लोग ये लोग सो रहे हैं। तो बस यहाँ पे देखिए सबसे पहले उठी हूँ तो जो है कि मैं कहीं पहले मच्छरदानी वगैरह अपना अच्छे से इसको लगा देती, बांध देती हूँ। उसके बाद जो है कि मैं अपना डेली रूटीन का जो हमारा काम रहता है ना हम Housewife का, वही मैं सारा काम अपना झाड़ू पोछा डस्टिंग ये स्टार्ट करूँगी। क्योंकि देखिए सबकी छुट्टी होती है लेकिन हम Housewife की तो कोई छुट्टी नहीं होती है। हमें तो ये डेली का जो हमारा घर का काम होता है वो तो हमें करना ही करना रहता है। तो बस यहाँ पे देखिए तो छुट्टी के दिन ना मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले सोचती हूँ, कोशिश करती हूँ ना कि झाड़ू पोछा डस्टिंग ये सब मैं पहले कर लूँ, उसके बाद जो है कि मैं नाश्ता बनाऊँगी। क्योंकि नाश्ता अगर मैं बना भी दूँगी तो ये लोग अभी उठने वाले नहीं हैं, क्योंकि इनका लेट ही होता उठना। तो फिर मैं कि पहले मैं अपना घर का सारा काम मतलब निपटा लेती हूँ जो डेली का रहता है साफ़ सफाई का, उसके बाद जो है कि मैं अपना नाश्ता वास्ता बनाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से बेडशीट वगैरह मैंने सही कर दिया। उसके बाद देखिए तो ये सारे पावदान जितने चप्पल उप्पल सब इधर उधर हो जाते हैं रात में ना, तो फिर इनको मैं सबसे पहले उठाऊँगी, इनको उठा के बाहर रख देते, फिर इनको झाड़ के ना जब साफ़ सफाई कर लेती हूँ फिर मैं जो है कि इनको बिछाती हूँ। और इसके बाद देखिए तो अब मैं पूरे घर में ना अब अच्छे से पूरा लगा लूँगी झाड़ू। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए तो बस झाड़ू तो मेरी लग गई है। अब मैं जो है कि पूरा अच्छे से अंदर वाले रूम में पहले पोछा लगा लिया और अब जो है कि ये सब पूरा किचन एरिया पूरा अंदर बाहर तक जो है कि अच्छे से पूरा पोछा लगा लूँगी। और यहाँ पे देखिए तो डेली मैं जो है ना कि बाहर तक यहाँ तक जो है ना कि पोछा लगा लेती हूँ। बाहर का ये जो सिल्ली है, स्लैब है और ये जो है ना नीचे का, तो ये सारा मैं पोछा डेली लगा लेती हूँ। और बाहर जो है ना उसको मैं जो है कि धो देती हूँ, पानी गिरा के ना धो देती हूँ। तो कभी गंदा लगता है तो झाड़ू से पानी गिरा गिरा के धो लेती हूँ। अगर साफ़ रहता है ना तो मैं सिर्फ झाड़ू लगा के कूड़ा उठा लेती हूँ, झाड़ू के समय ही जब झाड़ू लगाती हूँ। उसके बाद जो है ना कि मैं इस तरह से पानी डाल देती हूँ। तो इससे क्या होता है ना, जैसे कि बच्चे बाहर वाहर जाते हैं ना तो क्या होता है कि आते हैं ना तो अंदर तो जो है ना कि धूल मिट्टी नहीं आती है। तो इस तरह से ना डेली जो है ना कि थोड़ा सा धो देती हूँ ना तो बिल्कुल साफ सुथरा एकदम से रहता है। हाँ, थोड़ा गंदा लगता है अगर तो मैं थोड़ा झाड़ू भी मार देती हूँ। और एक चप्पल मैं हमेशा बाहर अपने यहाँ पे रखती हूँ ताकि कोई भी बाहर जाए तो चप्पल पहन के जाए। और वहीं पे जो है ना बाहर ही यहाँ पे पावदान है ना, तो यहीं पे मैं जो है कि फिर यहीं पे निकाल देते हैं। तो एक चप्पल मैं यहाँ पे रख देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरी साफ सफाई सारा हो गया, बस ये सारे पावदान है तो इनको अच्छे से मैंने झाड़ लिया था। तो अब बस इनको भी अपने अपनी जगहों पे जो है कि लगा दूंगी।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए तो मेरी साफ़ सफाई हो गई थी, उसके बाद देखिए तो आ गई हूँ मैं किचन में नाश्ता बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए तो नाश्ते में सबसे पहले तो मैं यहाँ पे चाय चढ़ा दूँगी, तो एक तरफ मेरी चाय होती रहेगी और साथ में मैं ना इधर देखिए तो तवा रख दिया है, गर्म हो गया मेरा। तो इधर जो है कि सारी तैयारियाँ मैंने कर लिया है। और यहाँ पे मैं बना लूँगी ऑमलेट ब्रेड बना लूँगी। तो ऑमलेट ब्रेड जो है ना बच्चों को घर में सबको बहुत पसंद आता है, तो मैं कही चलो आज ना ऑमलेट ब्रेड बना लेती हूँ। इसमें जो है ना मैंने मिर्ची, प्याज और टमाटर, शिमला मिर्च, नमक, काली मिर्च वगैरह डाल दिया, मिक्स कर लिया था अंडे में और इस तरह से घोल बना के ना इस तरह से बना लिया। अच्छा सादा ब्रेड गरम करके बच्चों को ऑमलेट दो ना तो इस तरह से नहीं खाते, इस तरह से बना दो ना तो बड़े मन से खा लेते हैं ये लोग। तो यहाँ पे देखिए तो मेरा ऑमलेट ब्रेड भी जो है कि रेडी हो गया है। एक तरफ मेरी चाय भी पक रही है तो वो भी जो है कि रेडी हो जाएगी और इसी तरीके से मैं सारे ऑमलेट ब्रेड अपना बना लूँगी। तो मेरा नाश्ता भी थोड़ी देर में रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए तो ये सभी लोग जो है ना उठ गए हैं ये लोग, तो बस उठ के अभी तो इधर उधर थोड़ी कुछ टाइम तक घूमेंगे, थोड़ा एनर्जी आएगी शरीर में ना, उसके बाद थोड़ा ब्रश वगैरह करेंगे, फ्रेश होंगे, उसके बाद चाय नाश्ता ये लोग करेंगे। और यहाँ फ्रेंड देखिए तो मेरा नाश्ता बनाने के बाद ना मैं चली गई थी नहाने के लिए, तो बस यहाँ पे नहा कर मैं आ गई हूँ। और आज मुझे हेयर वॉश करना था, रात में ऑयलिंग किया था तो मैंने ना, तो फिर मैं कही चलो बाल भी थोड़ा धुल लेती हूँ, क्योंकि तो तेल लगा लो बाल में ना तो फिर रहा ही नहीं जाता, मुझे बड़ा ही अजीब सा पता नहीं क्यों लगता है। तो फिर यहाँ पे बाल भी मैंने धुल लिया है, तो बस थोड़ा सा बाल वाल अपना कंघी करूँगी, थोड़ा सा रेडी होंगी और उसके बाद जो है कि दोबारा से चलेंगे किचन में, चाय नाश्ता हम भी करेंगे फिर। और यहाँ पे फ्रेंड देखिए तो आ गई हूँ मैं किचन में, बस चाय यहाँ पे अपने लिए निकाल ली थी, हस्बैंड को पूछा तो वो भी चाय नहीं पिए थे, तो कह रहे हैं मुझे भी चाय निकाल दो। और ये देख रहे हैं चाय पूरी पूरी पड़ी हुई है, तो क्या हुआ कि ब्रेड ये लोग तो खा लिए थे बच्चों ने सभी ने, लेकिन चाय नहीं पिया था। तो कभी-कभी ये लोग ना ऐसे ही करते हैं, मतलब ना अभी मैं सिर्फ ना ज़्यादातर मैं अपने लिए ही चाय बनाती हूँ, क्योंकि ये लोग पीते नहीं हैं। लेकिन हाँ अगर मूड रहेगा ना तो पियेंगे, नहीं मूड रहेगा तो नहीं पीते। अभी मैं कम बनाती हूँ ना तो कहेंगे मम्मी सिर्फ अपने लिए ही बनाए हो, हमारे लिए नहीं बनाए। तो मैंने देखी चाय थोड़ी ज़्यादा ही बना दी है, लेकिन ये लोग बिल्कुल नहीं पिए थे, तो चाय भी सारी पड़ी थी। तो क्या कभी-कभी बच्चे ना ऐसे ही करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हस्बैंड के लिए चाय दे दिया और अपने लिए मैं नाश्ता निकाल ली हूँ।
हे गाइस गुड मॉर्निंग। तो अभी जो है कि मेरा सारा काम हो गया है मॉर्निंग का, और देखिए तो मैं अपना ना नाश्ता लेकर आ गई हूँ। और बच्चों ने, सभी लोगों ने नाश्ता वास्ता कर लिया है, बस मेरा ही रह गया था। तो बस मैं भी नहा वहा के आराम से ही करूँगी अब नाश्ता, क्योंकि जो है कि आज है छुट्टी, आज है दो अक्टूबर, गांधी जयंती है, तो इसी वजह से सबकी छुट्टी है। छुट्टी के दिन तो वही लेट उठना, खाना पीना सोना, इन लोग का बे टाइम का टाइम रहता है। तो मैं अपना, मैं मैं अपना काम जो है टाइम से कर लेती हूँ। तो सुबह उठ के फटाफट सारा काम निपटाया, उसके बाद नहा वहा के नाश्ता पहले मैंने बना लिया था कि ताकि ये लोग उठे तो अपना नाश्ता वास्ता कर लेंगे। बस चलिए नाश्ता करते हैं। और नाश्ते में ही ऑमलेट ब्रेड है, चाय है, थोड़ी सी मैंने ना ये देखिए तो थोड़ी सी जो है कि सॉस ले लिया, टमाटो केचप आता ना, ये ले लिया है। तो चलिए नाश्ता करती हूँ।
तो गाइस नाश्ता तो मेरा हो गया है और ये देखिए ये जो डब्बे भी कल मैंने धुले थे ना तो सारे सूख गए हैं तो इनको जो है कि नीचे ला के रख दिया है। और बस चलिए राशन भी आ गया था, कल शाम को हस्बैंड राशन सारा ला दिए थे तो बस राशन भी सारा आ गया है।
तो ये देखिए, ये हैं सारे राशन, बाकी सारे जो घी वगैरह थे ना, घी मक्खन वगैरह वो सब मैंने ना फ्रिज में रख दिया सारा। और बाकी ये जो राशन है ऐसे ही जो है कि सारा बोरी में रखा हुआ था, तो बस इसको मैंने निकाल लिया है। तो बस चलिए इनको जो है ना कि सारे राशन को जो है कि रख देते हैं।
मखाने फ्रेंड ना ये जो मखाने थे ये ड्राई फ्रूट्स के साथ में ही आया हुआ था और इसको ना डिग्गी में ही हम लोग भूल गए थे, तो एक दिन उसी में रह गया था। दूसरे दिन जो है ना डिग्गी जो है ना हस्बैंड खोले तो देखे गाड़ी जो है ना हमारी स्कूटी खोले पीछे से तो देखे उसमें मखाना पड़ा हुआ था। तो मैं कही ना इसको भी निकाल के रख देती क्योंकि इसको बीच बीच में भूनती रहती हूँ ना, तो एक बार खोल दो ना तो फिर इधर उधर गिरेगा। तो मैं सोच रही हूँ दोनों का ना देखती हूँ आ जाता है इस वाले डब्बे में ना, तो इसी में रख देती हूँ मैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए तो मैं अपने सारे जो राशन है तो इनको जो है कि डब्बे में रख लूँगी। और इसके बाद जो है ना कि जहाँ ये डब्बे मैं ऊपर किचन में रखती हूँ ना तो उसको भी मुझे थोड़ा उसका पेपर वहाँ का हटाना है, साफ़ करना है, तो उसको भी थोड़ा मैं साफ़ सुथरा करूँगी। उसके बाद जो है ना कि इन डब्बों को जो है कि किचन में रख दूँगी। बाकी जो सामान मुझे कैबिनेट में रखना है तो ये देखिए इनको उठा के मैं जो है ना कैबिनेट में अंदर रख दूँगी। इसके बाद फ्रेंड देखिए तो लंच का टाइम हो गया था, तो नाश्ता तो मैंने बना दिया था, तो इन लोग का उठना इतना लेट होता है, नाश्ता तो ये लोग कर लिए हैं। और लंच करने के लिए ना तो मैं यहाँ पे देखिए भिंडी जो है ना कि भिंडी पड़ी हुई थी, कल मैंने धो के रखा था ना, कट नहीं किया था क्योंकि और भी सब्जियाँ जो है ना कि फ्रिज में पड़ी हुई थी, तो मैं कि पहले उनको बना लेती हूँ, फिर इनकी ज़रूरत पड़ेगी अगर मुझे भिंडी बनाना होगा तभी मैं कट करके बना लूँगी। और छुट्टी थी आज तो फिर मैं इसीलिए नहीं कट करी थी, तो आज मन कर दिया भिंडी खाने के लिए, तो मैं कही चलो आज के लंच में मैं भिंडी ही बना लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं भिंडी को कट कर लूँगी। और सही बताऊँ ना छुट्टी के दिन ना मतलब हस्बैंड और बच्चे इन लोगों से ना कभी-कभी मैं ना बड़ा ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ, बहुत ज़्यादा परेशान कर डालते हैं ये लोग। क्या होता है ना कि मतलब खाने पीने के लिए होता है ना कि जैसे एक बार मतलब जब स्कूल वगैरह रहता है, इनका ऑफिस रहता है, तो फटाफट अपना खाएंगे पिएंगे नहाएंगे अच्छे से नाश्ता पानी करेंगे निकल जाते हैं। तो उसी साथ में ना हमारा काम भी हो जाता है, मैं भी अपना सारा काम धाम ना निपटा लेती हूँ, तो बहुत ही जल्दी सुबह मेरा काम निपट जाता है। बट छुट्टी रहती है ना तो पूरा दिन ऐसे ही लगा के रखेंगे, मतलब अगर मैं देखिए लंच बना दूंगी ना तो भी ये लोग खाएंगे नहीं, मतलब बे टाइम का टाइम, क्योंकि नाश्ता इतना लेट करते हैं तो खाना के लिए ना बड़ा ज़्यादा पीछे पीछे चिल्लाना पड़ता है कि खाना खा लो खाना, क्योंकि देखिए खाना खाने तक ही नहीं रहता, हम Housewife को ना इसके बाद भी बहुत सारे काम होते हैं, मतलब कि इसके बाद जैसे बर्तन वगैरह है, अगर ये लोग बाद में खाएंगे, अगर मैं मतलब नहीं दूंगी बाद में दो चार बार चिल्लाऊंगी नहीं खाएंगे ना, तो फिर बाद में अपने मन से खाएँगे ना तो फिर वो जो है ना कि इधर-उधर बर्तन इतना ढेर सारा लगा देंगे, क्योंकि फिर वो साफ़ भी हमें ही करना होता है, बहुत सारे काम होते हैं। इसके बाद भी जैसे कपड़े वगैरह फ़ोल्ड करना है मुझे तो वो सब भी करना है। तो फिर यही रहता है, छुट्टी के दिन ना ये लोग बड़ा ज़्यादा कभी-कभी परेशान कर डालते हैं एकदम से कभी ना कि बस पूछो मत। तो यहाँ पे देखिए तो मैं अपना भिंडी जो है कि कट कर लूँगी। और यहाँ देखिए तो आ गई थी मैं किचन में अपना बनाने के लिए लंच। और यहाँ पे देखिए तो हस्बैंड ये ये ना ये समझ लो बच्चों से भी ज़्यादा बच्चे हैं, मतलब सबसे घर में छोटे बच्चे ना यही हैं, मतलब कि पूछिए मत, इनका तो और समझ में नहीं आता है। सुबह उठेंगे, आवाज़ लगाओ, उठेंगे भी, उठते उठते अगर मोबाइल हाथ में मिल गई इनको तो ये घंटों मोबाइल देखते ही रह जाएंगे। टीवी ऑन करेंगे तो टीवी देखते रह जाएंगे, मतलब न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो वही पढ़ते, मतलब एकदम से जैसे लीन हो जाते हैं उसी में। तो ऐसे ये और ज़्यादा बच्चों से ज़्यादा भी बे टाइम का टाइम खाना मतलब सोना नहाना इनका तो एकदम ही समझ में नहीं आता, ऐसे ही करते हैं। तो यहाँ पे देखिए चाय बची हुई थी ना, तो ये दोबारा से आए चाय पीने के लिए, तो मैं कहीं थोड़ा सा मुझे भी निकाल दीजिए। तो ये देखिए थोड़ा सा मुझे भी निकालेंगे और अपने लेकर जाएंगे, ये चाय पियेंगे। और मैं इधर देखिए तो कढ़ाई एक तरफ चढ़ा दी हूँ। और फ्रेंड्स रोटी मैंने ना मतलब राशन वगैरह रख ना रोटी मैंने बना लिया था, तो बस मुझे सिर्फ भिंडी की जो है भुजिया बनानी है। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना ना एक तरफ जो है कि प्याज वगैरह कट कर रही हूँ, कढ़ाई में थोड़ा मैं खंगाल देती हूँ, जब भी बर्तन कोई भी मैं उतारती हूँ ना, भले धुले रहते हैं ना, एक बार पानी से मैं धो देती हूँ, तो उसको थोड़ा देर ना रख देती हूँ ताकि उसमें से पानी निकल जाए, फिर मैं ऑयल डालूंगी। तो इस तरह से सुखा देती हूँ बर्तन हमेशा ना, क्योंकि खुला है ना, ओपन किचन है ना, तो हमेशा मतलब वो रहता है कि एक बार मैं बर्तन को खंगाल लूँ, भले ही साफ रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए मतलब कढ़ाई मेरी गर्म हो गई थी तो तेल डाल दिया सरसों का, और बस तड़का दे दूँगी प्याज और जो है कि हरी मिर्च का, और बस थोड़ा सा हल्का सा थोड़ा सा मतलब प्याज को चला के अपनी भिंडी मतलब डाल दिया है। तो बस भिंडी को जो है ना कि थोड़ा देर सॉफ्ट कर लूँगी, चला चला के भून लूँगी। उसके बाद जो है कि इसमें मैं बाद में थोड़ा आधा कुक हो जाएगी ना, फिर मैं मसाले और नमक वगैरह इसमें डालूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए तो भिंडी में अपने जो बेसिक मसाले होते हैं वो डाल दिया, थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया, बस इसको मिक्स कर दूंगी और ऐसे ना खुले में ही ना मैं पका लूँगी तो बहुत ही अच्छी भिंडी बन जाती है। मतलब ढक दो ना थोड़ी गीली गीली सी हो जाती है, तो इस तरह से ना खुले में मैं जो है कि पका लूँगी। और यहाँ पे देखिए तो मेरा लंच जो है कि रेडी हो गया है। तो यहाँ पे हस्बैंड के लिए और अपने लिए मैं लंच निकाल रही हूँ। बच्चों को आवाज़ दिया तो उनको अभी बिल्कुल भी नहीं खाना वाना है, तो बस यहाँ पे मैं पहले हस्बैंड को निकाल दूँगी और फिर अपने लिए निकाल लूँगी, तो हम दोनों लंच करेंगे। और यहाँ पे देखिए तो आज के लंच में भिंडी है। रात में मैंने बनाया था चने उड़द की दाल, बड़ी टेस्टी दाल बनी थी, थोड़ी सी बची थी तो इसको भी मैंने गर्म कर लिया है।
तो ये है दाल मैंने गरम करके निकाल लिया है, साथ में रोटी और पराठे आज मैंने बना दिए थे। मैं कही थोड़ा सा ना एक एक दो दो करके पराठे खा लेंगे, तो हस्बैंड को थोड़ा रोटी और पराठे मिक्स करके दे दिया, जो भी उनको खाना होगा खा लेंगे। और साथ में यहाँ पे देखिए तो खीरा निकाल दूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हस्बैंड का देखिए तो ये लंच थाली मैंने निकाल दिया है। तो बस ऐसे ही <laughs> पूरा दिन छुट्टी के दिन पूरा दिन लगे रह जाते हैं, ऐसे बिल्कुल टाइम नहीं मिल पाता है ना। तो बस यहाँ पे चलिए फ्रेंड्स लंच करते हैं और आज का ब्लॉग भी यहीं पे फिनिश करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए।